बिसमल्लाहिर रख्मान रएम अगर हंड्रेट इमेल्स हमें सेंड करनी हो जीमेल से और एक्सल शीट की डेटा की तो वो किस तरह से कर सकते हैं वन किलिक के साथ यह आज की वीडियो में सीखने को मिलेगा तो चलिए शुरू करते हैं माइक्रोफ एक्सल को ओपन करेंगे यहा हमारे पास लिस्ट है सारी कॉलम में इमेल ची इसके अंदर एक्वल टैक्स जोईन फंक्शन यूस करेंगे यहां पर ब्रैकट ओपन इंवाटिट कॉमा कॉमा इंवाटिट कॉमा और फिर टू के साथ कॉमा लगाएंगे टैक्स के अंदर आल कॉलम कंट्रोल शिफ्ट इससे हमारी जितनी भी email ाइडी होंगी वह हो जाएंगी ज्वाइन यानि combine Excel में आ जाएंगी और separation के लिए यहाँ पर हमारा comma separated होगा तो बस यह काम करने के बाद जो भी आपकी email ाइडी के records होंगे आपको text join function से Excel में shift करना है Ctrl C करना है copy और अपनी Gmail ID को login करेंगे Gmail ID login करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास compose compose option के अंदर Ctrl C से जो copy किया हो हो यहाँ पर हम कर देंगे paste तो जितना भी paste record होगा सारा email ID का आपका इसा रेड हो जाएगा और इसके अंदर subject तो यहाँ पर हम hide here और subject में कर देते हैं let's अब जो भी आपका subject है वो आप इदा रेक्ट करेंगे तो यहाँ पर जाएगे और इसके साथ हम आजएगे यहाँ पर both of our companies are awesome so we should do business together when can we meet ठीक है जी यह टाइप कर लिया जो भी आपका total message होगा वो आप इदर email all id आपने पेस्ट करेंगे यहाँ से जाकर send पर किलिक करेंगे तो आपकी email id सारी email address के ओपर जो हमने आपके copy paste किया हो ता कॉमा से प्रेटिट यह इदर प्रेस्ट भी है जारे customer students यह जो भी टीम होगी आपकी जिनको send करने एजिली send करने से यह one click से सारा message आपका उन तक चला जाएगा तो शॉर्ट और इजी तरीके से मैंने explain करा हूं मिद करतों video पसंद आई हो कि like करें मैं नेक्स वीडियो में लाफिस